तो आज से हम Lesson 3 स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है Mail Merge and More तो बेसिकली इसका नाम है Mail Merge तो मैं आपको बता दूँ कि Mail Merge एक फीचर होता है एक Advanced Feature है MS Word का ठीक है पिछली Class में आपको MS Word सिखाए गया था उसके कुछ functions ते सिखाए गया थे ठीक है तो यह कुछ नया Advanced Feature है जिसको हम Mail Merge उलते है Mail का मतलब होता है Message ठीक है कोई भी Message उसको हम Mail कहते हैं ठीक है और Merge का मतलब होता है किनी दो चीज़ों को आपस में Merge करना जोड़ देना ठीक है तो Mail Merge का मतलब यह होता है कि जैसे अपने सादी के कार्ड देखे होंगे आप सभी ने सादी के कार्ड देखे होंगे तो उसके उपर जो Envelope होता है वहाँ पर नाम लिखा जाता है जिस पसंद को देना होता है कार्ड उसका नाम लिखा जाता है ठीक है तो card एक ही type का होता है, आपने देखा होगा, एक ही card होगा, एक ही तरह कि कई card होगे, ठीक है, उस पर सब के अलग-अलग नाम हमें लिखने पड़ते हैं, pen से, ठीक है, तो इस काम को computer से करने के लिए, जो हम feature का use करते हैं, वही है mail merge, ठीक है, यानि कि आप ऐसा भी कह सकते हैं मैंने अभी आपको example बताया, साधी के card का, ठीक है, तो साधी के card के अलावा, अगर कोई बड़ी company है, ठीक है, एक company है, जिसमें 1000 employees काम कर रहे हैं, ठीक है, उन सभी को company की तरफ से एक personal invitation भेजना है, ठीक है, 1000 employees को, ठीक है, यानि कि उनके 1000 लोग वहाँ पर काम करते हैं, और उनको सबको message भेजना है, और उनका नाम भी उसमें लिखा होना चाहिए, ठीक है, जैसे साधी का card भेजते हैं, तो उनका नाम लिखा जाता है उपर, जिसको भेजते हैं, ठीक है, तो उस चीज को हम कैसे इसके तो मरज करते हैं मैं इस word के तो, तो हम इस lesson में इसी को पढ़ने वाले हैं, ठीक है, बिलकुल उसी तरह, जैसे आपको अपने friends को invitation भेजना है, बर्त रेगा, आपका birthday आने वाला है, आपको अपने दोस्तों को एक invitation card भेजना है, और सबकी उसमें नाम भी लिखना है उनके, जि ठीक है, जैसे आपके 10 friend है, तो आपको 10 बार नाम लिखने पढ़ेंगे, अलग-अलग letter बना के, ठीक है, तो उसमें आपका time waste होगा, तो mail merge feature से हम time भी saving कर सकते हैं, और एक, इसमें करना क्या होता है, कि एक तो हम letter लिखते हैं, जो सबके लिए same होगा, ठीक है, जैसे साधी का card होता है, अपका, उसकी वीतर जो होता है card, वो सबके लिए same होता है, लेकिन envelope जो उपर वाला होता है, वो different होता है, क्योंकि सबके उसमें नाम डले होते हैं, तो बिलकुल उसी तरह है, content वैसा ही रहेगा, जो आपने लिखा है, जो आपने सबको भेजना है, लेकिन उनक इसका practical किया जाएगा, तब आप समझ सकते हैं, तो इसकी main components होते हैं, एक तो होता है main document, जो हमें सबको भेजना है, जो message, उसके बाद होता है data source, data source बच्चों ये होता है, कि जो list है, आपके friends की, या जिन लोगों को आपको भेजना है, उनकी जो detail है, उसको हम बोलते है data source, पहला बता है main document, यानि कि जो आपको message भेजना है, जिन लोगों को भेजना है, ठीक है, दोनों चीज़ें होगी main document, और data source, अब तीसरा इसका component होता है, merged document, यानि कि हमें दोनों चीज़ें को merge करना है, यानि कि वो list, अपने आपके friend की list और आपका invitation, दोनों को आपको आपस म merge करना है, तो बाद में क्या बनेगा, merged document बनेगा, ठीक है, next page पे आप देख सकते हैं, तो इसके तीन component है, आप देहां दखिएगा, mail merge के कि कितने component है, तीन, पहला है main document, यानि कि जो आपका information होगा, या जो आपका message होगा, और दूसरा है data source, यानि कि आपकी list, यानि कि याप साधी कार्ड सब को भेजना चाहते हैं, online, या प्रेंट करना चाहते हैं, तो उसमें आपके रिस्तिदारों की list होगी, relatives की, और अगर friends को भेजना चाहते हैं, तो friends की list होगी, ठीक है, तो तीन होते हैं, आपको रट लेना है, तीन चीज़ें है, mail merge में, main document, data source, and merged document, यानि कि जो merge हो चुका है, ठीक है students, तो पहले हम इसकी theory को समझेंगे, कि इसमें लिखा क्या है, उसके बाद हम practical की तो इन चीज़ों को करेंगे, ठीक है, तो चलिए, start करते हैं, mail merge, तो इसमें जो लिखा है, उससे आपको बहुत ही ज्यादा clear होगा, क्योंकि बहुत ही easy language में लिख letters with identical information to a group of people, who resides at different locations, आपको एक letter भेजना है, with identical information, यहनी कि उनकी personal information के साथ, ठीक है, जो लोग अलग-अलग जगए पर रहती है, who resides at different locations, जैसे आपके relatives, ठीक है, these letters may require the address of each person, to be printed at the top in addition to the standard content, तो इसमें कहा गया है, कि इन letters पर, यानि कि जो letter आप उनको भेजना चाहते हैं, इन letters पर उनका address, print होना चाहिए, address या name जो भी है, उनका सबका अलग-अलग address का print होना चाहिए, at the top, ठीक है, सबका address अलग-अलग print होना चाहिए, ठीक है, और letter एक जैसा होना चाहिए, letter की जो content वो सही होना चाहिए, लेकिन उनका address सबकी अलग-अलग, ठीक है, such document can be easily created using the mail merge feature, of MS Word, MS Word के mail merge feature से हम ये कर सकते है, है, mail merge is a feature that allow you to create a large number of documents by merging the main document, अगर आपको हजाल लोगों को message भीजना है, उनकी address लिखने हैं, तो ये बहुत ही कम समय में आप कर सकते हैं, ठीक है, main document, bracket में लिखा है, containing information that is repeated in all documents, main document में क्या होता है, ऐसी information जो सभी letters में होनी चाहिए, वो आपका main document, with the data source, containing data which is different for every document, तो data source में क्या होता है, ऐसा data होता है, जो की सबके लिए different, यानि की address, यह हम कह सकते हैं, information, ठीक है, तो आज हमें इतना ही समझना है कि mail merge क्या है, और MS Word में इसको कैसे use करेंगे, वो हम आगे देखांगे, main components, these are the main components required to perform mail merge, main document, it contains the standard information in the form of text and graphics, for example the invitation letter, that will be printed on all the documents, ठीक है, data source, data source contain the variable information, यानि की हर एक पर्सन की information अलग अलग होती है, address, name, ठीक है, तो वो अलग है, to be inserted in the document, there may be different field for each entry, for example, person detail might consist of first name, middle name, last name, address, city, postal code, postal code होता है, pin code, ठीक है, telephone number, etc, तो ये सारी information इस में होती है, data source में, किसी भी person की, है, ठीक है students, तो आज के लिए बस इतना ही, आपका homework है, आपको word meaning learn करने है, और अपने parents से बुलिएगा, वो आपसे asking कर लेंगे, lesson two की word meaning, okay, thank you, have a nice day.